Hello students, Paramount Studies में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Maharashtra state board class ten maths two का फर्स्ट चैप्टर Similarity। ये आज हम करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट 1.3। स्टूडेंट, इसके पहले हम प्रैक्टिस सेट 1.1 और 1.2 के वीडियो अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो प्लीज़ उसे देखिए, ताकि जो आने, आगे आने वाले क्वेश्चन है वो आपको सिंपल जाए। तो उसके पहले बहुत बहुत धन्यवाद उन लोगों को जिन्होंने हमें सब्सक्राइब किया। जिन्होंने हमें सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, मैक्सिमम नंबर में शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स तक हमारे वीडियो जा सके। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि जो आने वाले वीडियोस है उनके अपलोड्स, उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। तो आइए अब करते हैं इन, अ, प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन। हमें एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ट्रायंगल में triangle A B C, triangle A B C में एंगल ए बी सी जो है वो 75 डिग्री दिया हुआ है और एंगल ई डी सी ये हमें, ये भी हमें 75 डिग्री दिया हुआ है। हमें ये बताना है कि कौन से दो ट्रायंगल सिमिलर है, है और किस स्टेट से। Also write the similarity of this two triangles proper one to one correspondence. तो किस करस्पॉन्डिंग टेस्ट से ये सिमिलर है ये भी हमें, हमें बताना है। तो देखिए ट्रायंगल ए बी सी में हमें दो एंगल दी हुई है, that is angle A B C और एंगल ई डी सी, ये 75 डिग्री के है। तो हमें क्या क्या दिया हुआ है, एंगल ए बी सी 75 डिग्री और एंगल ई डी सी 75 डिग्री दिया हुआ है। ओके, दोनों एंगल जो है वो 75 डिग्री, डिग्री से दिया हुआ है। So in triangle D C E and triangle B C A, in triangle D C E and triangle B, B C A, okay, angle C D E congruent to angle, uh, angle C B A. Why? क्योंकि दोनों एंगल जो है वो 75 डिग्री के होंगे, इसलिए ईच 75 डिग्री। ओके, उसके बाद में angle D C E, angle D, angle D C E, ये वाला angle congruent to angle B C A, ये दोनों अगर ध्यान से देखें तो इन दोनों ट्रायंगल में, मतलब ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल ई डी सी, दोनों में ये ट्रायंगल कॉमन आ रहा है। सो इसलिए ये दोनों एंगल जो है वो कॉमन है, इसलिए कॉन्ग्रुएंट होंगे। Therefore triangle D C E similar to triangle B C A by A A test. तो ए ए टेस्ट से ये दोनों ट्रायंगल जो है ये कॉन्ग्रुएंट सिमिलर है। ओके, अब एक बात ध्यान में रखिए, कॉन्ग्रुएंसी और Similarity में क्या डिफरेंस है। अगर ऐसे दो ट्रायंगल जिनके दो एंगल अगर कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो वो एंगल एंगल टेस्ट है। ओके, नाउ अब कस-, करते हैं इसका question number two. Question number two में हमें ये दो ट्रायंगल दी हुई है। ओके, क्वेश्चन नंबर टू में हमें ये दो ट्रायंगल दी हुई है, ये बताना है। तो देखिए एक ट्रायंगल है ट्रायंगल पी क्यू आर, एक और दूसरा ट्रायंगल है that is triangle L M N. तो ट्रायंगल पी क्यू आर में हमें पी क्यू की वैल्यू दी हुई है सिक्स, पी आर की वैल्यू दी है टेन। उसके बाद एल एम, सेकंड ट्रायंगल में अगर आप देखें तो एल एम जो है वो सिक्स दिया हुआ है, थ्री दिया हुआ है और एल एन फाइव दिया हुआ है। तो therefore P Q upon L M, P Q upon L M equal to six upon three equal to two upon one. Okay, अगर मान लो तीनों का रेशियो अगर सेम आता है, दोनों एंगल्स के जो भी प्रोपोर्शन अगर सेम आता है, ओके, तो वो हमें बताना है। तो P Q upon L M equal to six upon three, okay, so this will become two upon one, six one जा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। ओके, इसे आप इक्वेशन वन दे दीजिए। Q R, Q R upon M N, Q R upon M N, so Q R upon M N, Q R की वैल्यू है एट, एम एन की वैल्यू है फोर, तो eight upon four will become again two upon one, इसे आप इक्वेशन टू दे दीजिए। Then P R upon L N, P R upon L N, P R की जो वैल्यू है वो टेन है और एल एन की वैल्यू फाइव है, therefore ten upon ten which will become two upon one, इसे आप इक्वेशन थ्री दे दीजिए। So in triangle P Q R and triangle L M N, P Q upon L M equal to Q R upon M N equal to P R upon L N from one two and three, from one two and three. Therefore P Q R, triangle P Q R similar to triangle L M N. Okay, आइए अब करते हैं इसका अगला question, that is question number three. इसका क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं। इसमें हमें आ, कहा गया है कि ये दो पोल है जैसे पी आर और ए सी, ओके, ये कैसे है, परपेंडिकुलर है, जो कि शेडो बना रहे हैं क्यू आर। ओके, क्या बना रहे हैं, शेडो, शेडो बना रहे हैं, और एट ए टाइम ये शेडो बन रहा है, इसलिए ये दोनों ट्रायंगल जो है एक दूसरे को सिमिलर है, ये हमें यहाँ पर प्रूव करना है। तो हमें क्या दिया हुआ है, हमें पी आर जो है, पी आर दिया हुआ है that is four, Q R six दिया हुआ है, ए सी हमें एट दिया हुआ है, हमें बी सी निकालना है, we have to find B C. Okay, so देखिए solution, P R and A C are perpendicular to Q R and B C respectively. Okay, therefore the shadows are cast at the same time, इसलिए शेडो जो है वो एक साथ साइमल्टेनियसली आ रही है दोनों ट्रायंगल की, है ना। Therefore triangle P Q R similar to triangle A B C. Okay, तो अगर ये सिमिलर है तो हम इसको प्रोपोर्शन में लिख सकते हैं, that is P R upon A C, P R upon A C equal to Q R upon B C. क्या है, कर, इसको हम बोलेंगे करस्पॉन्डिंग साइड्स टेस्ट से। Okay, corresponding sides of two similar triangles. Therefore अब वैल्यू पुट कीजिए four upon six, P R की वैल्यू फोर है, ए सी की वैल्यू फाइव है, तो लिखिए four upon six equal to two upon x. कीजिए क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से हमें क्या मिलता है, four into x that is four x equal to सिक्स एट जा फोर्टी एट, दोनों साइड में आप फोर से डिवाइड कीजिए तो हमें मिलती है एक्स की value twelve, that is twelve metre. Okay, now अब देखिए question number four, question number four में हमें ट्रायंगल दिया हुआ है, ट्रायंगल ए बी सी। इसमें हमें कहा गया है कि ए पी जो है, ए पी ये बी सी को परपेंडिकुलर है और बी क्यू, बी क्यू ये ए सी को पैरेलल है। ओके, सो हमें क्या हमें क्या करना है, हमें कुछ वैल्यूज दी हुई है, तो इसमें हमें वैल्यूज दी हुई है। इसमें ए पी, ए पी हमें दिया हुआ है सेवन, बी की है, बी क्यू है एट और बी सी ए पूरा हमें दिया हुआ है ट्वेल्व। तो हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्या निकालना है, ए सी की वैल्यू निकालनी है, इसकी ये वाली वैल्यू निकालनी है ए सी की। तो कीजिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो this will become seven upon A P upon B Q equal to A P upon B Q, A P upon B Q equal to A C upon B C. Okay, therefore अब कीजिए cross multiplication, so this will become seven upon eight equal to A C upon twelve, therefore A C into eight equal to seven into twelve. अब देखिए ए सी को हम अगर इधर ट्रांसफर करेंगे राइट हैंड साइड में तो दिस, तो ये मल्टी, ये डिवाइड हो जाएगा। ओके, सो आगे हम इसको सॉल्व करते हैं तो ए सी की वैल्यू हमें क्या मिलती है, that is ten point five. Okay, तो ए सी की हमें वैल्यू क्या मिलती है, टेन पॉइंट फाइव। तो आइए अब करते हैं इस प्रैक्टिस सेट का अगला question, that is question number five. Question number five में हमें एक ट्रेपेजियम दिया हुआ है, trapezium P Q R S. अब देखिए एक बात ध्यान में रखिए, जहाँ पर भी हमें ट्रेपेजियम बोला है तो ट्रेपेजियम की एक प्रॉपर्टी होती है कि जो सामने वाली जो साइड जो है, टू अपोजिट साइड्स, ये इक्वल होती है। मतलब पी क्यू किसको पैरेलल है, एस आर को। सो हमें क्या कहा गया है, P Q R S is trapezium where P Q parallel to S R, P Q parallel to S R. अगर पी क्यू <coughs> सॉरी अगर पी क्यू एस आर को पैरेलल है और ये क्या है, ये ट्रांसवर्सल है, तो अल्टरनेट एंगल प्रॉपर्टी से कौन से कौन से कौन से कौन से angle, angle P Q A and in triangle, in triangle P Q A and, and triangle, R S P, इन दोनों ट्रायंगल में, या फिर हम कह सकते हैं आर, uh, हाँ, in triangle P A Q और ट्रायंगल पी आर एस, इन दोनों में आप अगर ध्यान से देखें तो ये जेड फॉर्म कर रहा है क्योंकि ये पैरेलल लाइन है और ये, अ, क्यू एस क्या है, ये अगर क्यू एस ये अगर ट्रांसवर्सल है तो अल्टरनेट एंगल प्रॉपर्टी से ये, ये दोनों एंगल, मतलब कौन सा, अ, angle P Q A and angle, angle P S R, ये दोनों ट्रायंगल जो है, sorry, angle Q S R, ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होंगे। सिमिलरली पी ए जो है ये भी क्या है, एक ट्रांसवर्सल है, पैरेलल है, तो यहाँ से यहाँ तक जेड फॉर्म कर रहा है, इसका मतलब ये एंगल और ये एंगल दोनों इक्वल होंगे। और अगर नहीं तो, अ, ध्यान से अगर आप देखें तो ये दोनों बाइसेक्टर जो है यहाँ पर इनसे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, कहाँ पर, एट पॉइंट ए। ओके, तो therefore angle P A Q मतलब ये angle, okay, angle P A Q will be, uh, congruent to angle Q A P. देखिए ये angle by, by vertical opposite angles. Okay, तो हमें तो ये ए ए टेस्ट से हमने, अ, हम ये प्रूव कर सकते हैं कि एंग-, अ, कि ट्रायंगल पी ए क्यू और ट्रायंगल आर एस ए ये दोनों क्या है, एक दूसरे को कॉ-, अ, कॉन्ग्रुएंट है। इसे आप इक्वेशन 1 दे दीजिए। In triangle P Q A, in triangle P Q A, okay, and in triangle R A S, मतलब ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल है ना, इन दोनों ट्रायंगल की अगर बात करते हैं तो इसमें भी क्या, क्या है कि angle P Q A congruent to angle R S A from equation 1 and angle P Q A congruent to angle R A S by vertically opposite angles. ठीक है, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है। Okay, so therefore triangle P Q A will be similar to triangle R A S by A A test. Okay, क्योंकि दो एंगल हम, हमने इक्वल प्रूव किए यहाँ पर। अगर दो, दोनों ट्रायंगल पी क्यू ए और आर ए एस ये दोनों ट्रायंगल अगर सिमिलर है तो P Q upon R S equal to A Q upon A S equal to A P upon A R by corresponding sides. Okay, सब तो उसके करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होंगे, वो भी इक्वल होंगे। इसे आप इक्वेशन 2 दे दीजिए। अब हमें ए आर की जो वैल्यू है वो कितनी दी हुई है, फाइव ए पी। ए आर की वैल्यू हमें क्या दी हुई है, फाइव ए पी। इसको, अ, putting 3 in equation 2 we get P Q upon S R equal to A Q upon A S equal to A P upon five A P. तो देखिए पी क्यू से पी क्यू कैंसिल हो जाएगा, है ना। Therefore P Q upon S R equal to A Q upon A S equal to one upon five. Therefore P Q equal to, uh, P Q upon S R equal to one upon five from equation 4। तो अब, अब क्या करेंगे हम, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमें क्या मिलता है, एस आर की वैल्यू कितनी मिलती है, फाइव पी क्यू। तो यही हमें यहाँ पर प्रूव करना था। ओके, तो अब आइए अब करते हैं इस प्रैक्टिस सेट का next question, that is question number 6। Question number 6 जो है ये भी बिल्कुल एक तरह से हम बोला देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर 5 के जैसा ही है। देखिए इसमें भी हमें ट्रेपेजियम दिया हुआ है। ओके, देखिए क्वेश्चन नंबर 5 में जो ट्रेपेजियम दिया था वैसे सेम वैसी ट्रेपेजियम हमें क्वेश्चन नंबर 6 में दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पर कहा गया है कि ए बी सी डी जो है ये एक ट्रेपेजियम है। वंस अगेन आई रिपीट कि ये जो, अ, ट्रेपेजियम जो होता है इसकी प्रॉपर्टी होती है कि दो, अ, साइड जो है एक दूसरे को पैरेलल होती है। ओके, दो टू अपोजिट साइड एक दूसरे को पैरेलल होती है। ओके, एबीसीडी तो क्या दिया हुआ है हमें, ABCD is trapezium and A B parallel to D C, A B parallel to D C या फिर हम कह सकते हैं सी डी। ये क्या है, और डायगोनल जो है ए सी, डायगोनल्स मतलब ए सी और बी डी, ये क्या है, डायगोनल्स है। ये इंटरसेक्ट करते हैं कहाँ पर, eight point O, eight point O पर ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, है ना। So if A B equal to twenty, A B की वैल्यू हमें दी हुई है, तो ए बी की जो वैल्यू है वो हमें दी हुई है ट्वेंटी, ओके, ए बी की वैल्यू हमें ट्वेंटी है, ओ बी की वैल्यू हमें फिफ्टी दी हुई है, और सी डी जो है या फिर कह सकते हैं डी सी, ये हमें सिक्स दिया हुआ है। हमें क्या निकालना है, ओ डी की, ओ डी की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए ये एक ट्रांस, अ, ये एक ट्राई-, अ, ट्रेपेजियम है और ये डायगोनल्स है, और दो डायगोनल जहाँ पर मिलते हैं तो क्या कर सकते हो, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं ना। सो इसको हम प्रोपोर्शन में लिख सकते हैं, कैसे, line D B is transversal, okay, अगर ये पैरेलल है तो डी बी जो है ये ट्रांसवर्सल है, ओके, तो ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे के इक्वल होंगे, मतलब एंगल सी डी ओ या फिर हम कह सकते हैं एंगल, हाँ एंगल सी डी ओ, ये angle and angle A O B A, ये एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होंगे बाय अल्टरनेट एंगल्स प्रॉपर्टी से, ओके, क्योंकि ये अल्टरनेट एंगल्स होंगे ना, ये पैर, दोनों पैरेलल लाइन्स है, ये ट्रांसवर्सल है। सिमिलरली ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे को इक्वल होंगे, मतलब angle O C D, angle O C D will be equal to angle O A B by alternate angles pro-, uh, property, okay. So A B parallel to D C हमें दिया हुआ है, line D B is transversal, angle C D B, okay, angle C D B congruent to ang-, to angle A B D, alternate angle से, and therefore angle C D O congruent to angle A B O. इसे आप इक्वेशन वन दे दीजिए। In triangle C O D and angle and triangle A O B, in triangle C O D and angle A O B, मतलब ये ट्रायंगल, ये दो ट्रायंगल, अगर इन दो ट्रायंगल की बात करते हैं तो एंगल कौन सा एंगल, ये angle, angle C O D and angle A O B will be equal, will be congruent by vertical opposite angles. दो लाइन जहाँ पर इंटरसेक्ट होती है तो उनके जो एंगल जो होते हैं वो अपोजिट एंगल्स वो इक्वल होते हैं, तो इससे हम क्या कौन सी प्रॉपर्टी बोलते हैं, vertically opposite angles property, okay. Therefore angle C O D similar to angle A O B, okay. तो अब देखिए, अब दोनों ट्रायंगल जो है, ट्रायंगल सी ओ डी और ट्रायंगल ए ओ बी, ये हमने प्रूव कर दिया कि ये एक दूसरे को सिमिलर है, है ना। तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड भी क्या होंगे, प्रोपोर्शन में होंगे। Therefore O D upon O B, O D upon O B equal to O C upon O A, Okay, O D upon, sorry, O D upon O B equal to D C upon A B, equal to D C upon A B. Okay, by corresponding triangles property. Okay, so therefore O D upon 15, O D हमें निकालनी है तो ओ डी को हम एच डी लिखेंगे, वैल्यू पुट करते हैं। ओ बी है 15, okay, therefore O D upon 15 equal to six upon twenty. Cross multiplication कीजिए तो O D into twenty equal to fifteen into six, O D into twenty equal to fifteen into six, तो ओ डी की वैल्यू हमें मिलती है fifteen into six upon twenty. Therefore अब कटिंग कीजिए, फाइव थ्री ज़ा, दोनों फाइव के टेबल में आते हैं, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो eighteen upon four, this will become nine upon two. तो हमें ओ डी की वैल्यू क्या मिलती है, that is four point five. O D की वैल्यू हमें क्या मिलती है, टू फोर पॉइंट फाइव। ओके, तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मैक्सिमम स्टूडेंट तक हमारी वीडियो जा सके ताकि हमारा कॉन्फिडेंस बढ़े। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि जो आने वाले वीडियोज़ है वो आपको मिलते रहे। इस, इस वीडियो में हमने प्रैक्टिस सेट 1.3 के 1 टू 6, अ, ये क्वेश्चन बनाए हैं और नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें हम बाकी के क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।